एक रहस्यमयी जगह जो जितनी ज्यादा खूबसूरत है उतनी ही ज्यादा रहस्यमयी, खतरनाक और डरावनी भी। इस जगह पर जो भी जाता है वो कभी वापस लौटकर नहीं आता, मगर फिर भी कई लोगों ने यहाँ जाने का साहस किया जो फिर कभी यहाँ से वापस ना लौट पाए। ये रहस्यमयी जगह एक आइलैंड है जिसका नाम है north sentinel island. बाहरी दुनिया से अनछुआ ये आइलैंड बेहद खूबसूरत है और खतरनाक भी। इसकी खूबसूरती और इस खूबसूरती के पीछे के रहस्य को खंगालने के लिए कई लोगों ने यहाँ जाने का साहस किया जो कभी वापस ना लौट सके। अपने में कई रहस्य समेटे हुए ये आइलैंड इसी वजह से विश्व भर में प्रसिद्ध है। केंद्र शासित प्रदेश अंडमान निकोबार की राजधानी पोर्ट ब्लेयर से north sentinel island महज 50 किलोमीटर की दूरी पर बसा हुआ है। पोर्ट ब्लेयर से महज कुछ ही दूरी पर होने के बावजूद भी यह आइलैंड अब तक अनछुआ है, क्योंकि यहाँ रहने वाले लोग बाहरी दुनिया के साथ कोई भी संपर्क नहीं चाहते और जब भी कभी किसी बाहरी व्यक्ति ने यहाँ के लोगों के साथ संपर्क साधने की कोशिश की तो उन्हें अपनी जान से हाथ धोना पड़ा। साल 1981 में जब north sentinel island के रीफ के पास एक जहाज फंस गया था तो इस आइलैंड के आदिवासियों ने तीर कमान और भालों से जहाज के क्रू मेंबर्स पर हमला बोल दिया था। उस समय जहाज में फंसे क्रू मेंबर्स को जैसे तैसे हेलीकॉप्टर की मदद से रेस्क्यू किया गया। इसके बाद 1991 में इन लोगों से पहली बार दोस्ताना संपर्क बनाया गया एक महिला और उसकी टीम द्वारा। दोस्ताना संपर्क बनाने का यह पहला और आखिरी मौका था। इसके बाद सरकार ने साल उन्नीस सौ सत्तानवे में इस आइलैंड से संपर्क बनाने की कोशिश छोड़ दी, लेकिन जब साल 2004 में tsunami आई तो उस वक्त सरकार ने कोस्ट गार्ड के हेलीकॉप्टर sentinel island भेजे ताकि यहाँ रह रहे सेंटिनल आदिवासियों की मदद की जा सके। लेकिन उस समय भी sentinelese आदिवासियों ने हेलीकॉप्टर पर ही तीर चलाने शुरू कर दिए, जो सरकार से सीधे तौर पर ये कहना चाहते थे कि हमें हमारे हाल में छोड़ दिया जाए, हमें किसी की आवश्यकता नहीं है। इसके बाद साल 2006 में दो मछुआरे अपनी नाव समेत भटक कर sentinel island के पास पहुंचे तो उन्हें भी अपनी जान से हाथ धोना पड़ा। अब साल 2018 में इस आइलैंड की चर्चा पूरे विश्व में जोरों शोरों से होने लगी, जब इस प्रतिबंधित आइलैंड में एक अमेरिकी टूरिस्ट जॉन एलन चाओ पहुंचे। 27 साल के जॉन जैसे ही इस आइलैंड में पहुंचे वैसे ही इस आइलैंड के आदिवासियों ने तीर मारकर उनकी हत्या कर दी। जॉन को ये मालूम था कि इस आइलैंड में जाना मौत को खुला बुलावा है, मगर बावजूद इसके आइलैंड के रहस्य को जानने की उत्सुकता ने जॉन को मौत के घाट उतार दिया। अब sentinelese क्यों किसी से संपर्क में नहीं आना चाहते, इसे समझ लेते हैं। sentinel island के आदिवासियों से अगर कोई बाहरी दुनिया से संपर्क में आता है तो इन लोगों को कई बीमारियां होने का खतरा बढ़ जाता है, जिससे कि इन लोगों की बची कुची आबादी भी खतरे में पड़ सकती है। north sentinel island भारत का एक ऐसा आइलैंड है जहां साठ हजार साल से लोग जीवन तो व्यतीत कर रहे हैं, मगर कैसे इस बारे में किसी को कोई जानकारी नहीं है। महज 23 वर्ग मील के इस छोटे से आइलैंड में tsunami, तूफान जैसी आपदाओं के बावजूद ये प्रजाति कैसे खुद को जिंदा रखे हुए है, ये किसी को मालूम नहीं, जिसके कारण ये आइलैंड रहस्यों से भरा हुआ है।